वेलकम टू एवरीवन. मैं इस लेक्चर में आपको सेक्शन 299 को प्रूव करूँगी, साथ ही साथ मैं आपको ये बताने की ट्राई करूँगी कि उन केसेस में क्या होता है अगर accused ने कोई क्राइम किया है और उसके बाद वो एब्सकॉन्ड हो गया और जो एब्सकॉन्ड हुआ है उसे कोर्ट को प्रूफ करना मैंडेटरी है, क्योंकि अगर वो एब्सकॉन्ड हुआ है तो वो प्रूफ करेंगे कोर्ट, तभी ये प्रोसीजर अप्लाई हो सकती है सेक्शन 299 को। आप ये बोल सकते हैं ये कन-, ये कंडीशन टू प्रेसिडेंट है, ये कंडीशन होना चाहिए, अप्लाई होना चाहिए यहाँ पे, तभी आप सेक्शन 299 को इन्वोक कर सकते हैं इस पावर को। तो सेक्शन 299 को मैं आपको, अ, एक्सप्लेन करती हूँ। सेक्शन 299 जो है वो चैप्टर 23 में फॉल करता है और सेक्शन 299 का टाइटल ही स्टार्ट होता है record of evidence in absence of accused. Accused के एब्सेंस होने पर एविडेंस रिकॉर्ड किए जा सकते हैं, ठीक है। ये आपको टाइटल से क्लियर तो हो गया है कीवर्ड से, तो ये आपको माइंड में क्लिक करना चाहिए कि ये एक्सेप्शन जनरल रूल तो ये है, अगर crpc के सेक्शन 273 को अगर पढ़िएगा तो वहाँ पे है कि accused के प्रेजेंस में ही एविडेंस रिकॉर्ड किए जाएँगे, और एविडेंस एक्ट का सेक्शन 33 भी यही प्रोविज़न है। तो फिर यहाँ पे दो प्रोविज़न जो है, एक सेक्शन 273 ऑफ crpc और एक एविडेंस एक्ट का सेक्शन 33, ये दोनों सेक्शन के एक्सेप्शन है। कौन सा सेक्शन? सेक्शन 299। तो आपको फिर यहाँ पे क्लियर मैं करूँगी कि ये सेक्शन क्यों, अ, एक्सेप्शन अपने आप में लिए हुए हैं। तो सबसे पहले जब ये सेक्शन आया था तो उस पर एक केस भी था, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे इसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को चैलेंज की गई होगी, क्योंकि आप ने, आप एक साइड बात भी करते हैं, आर्टिकल 21 में भी है कि, कि accused को अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए कि जो भी एविडेंस है वो उसको रिब्यूटल करा सके, क्रॉस एग्जामिन कर सके, ये सारे उसके पास accused के पास राइट है। तो अगर आप एब्सेंस में ही, आ, सारे एविडेंस को रिकॉर्ड कर लेंगे तो accused कैसे क्रॉस एग्जामिन करेगा। तो इस पे केस था Tahsildar Singh v. State 1958। उस टाइम ये ओल्ड सेक्शन, इसका crpc के अमेंडमेंट से पहले ये ओल्ड सेक्शन, अ, 512 था। तो इसमें मैं आपको बताऊंगी कि इस केस में कोर्ट ने यही हेल्ड किया था कि accused अपने आप को अगर एब्सकॉन्ड कर लेता है और कोर्ट उसे फाइंड नहीं कर पा रहा है, सारे रीजनेबल जितने भी हो सकते थे कोर्ट, कोर्ट ने सारी पॉसिबिलिटी अगर कोर्ट एग्जामिन कर लेती है कि हाँ accused को accused खुद से एब्सकॉन्ड हो चुका है, तो उस केस में accused ने खुद को ही अपने उस राइट के लिए अनेबल बना दिया है। तो यहाँ पे कोर्ट ने ये बात भी बोली कि नेचुरल जस्टिस भी है कि अगर कोई क्राइम होती है तो सोसाइटी एट लार्ज के अगेंस्ट होती है, तो यहाँ पे नेचुरल जस्टिस वैसे भी रोल प्ले कर रही है। तो आप ये केस जाकर पढ़िएगा, वहाँ से आपको एक आंसर राइटिंग में एक काफ़ी अच्छा लिखने को मिल जाएगा इंट्रो पार्ट में। मैं बेसिकली बस आपको केस का रेफरेंस दे देती हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को चैलेंज की गई होगी। तो ये आपको तीन चीज़ें यहाँ पे माइंड में रखना चाहिए। आप जब भी आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे तो आप स्टार्टिंग ही कीजिएगा इससे कि हाँ ये एक्सेप्शन है कौन से आर्ट, कौन से सेक्शन का, section 273 of CrPC and section 33 of evidence act. Thereafter आप फॉल, अ, देयर आफ्टर आप ये केस को साइट कीजिएगा, कौन से केस को, Tahsildar Singh v. State, जिसमें आप बता सकते हैं कि इसके ऑब्जेक्ट को बताया गया था कौन से सेक्शन का, सेक्शन 299 को।
तो फिर मैं आपको सेक्शन 299 को यहाँ पे एक्सप्लेन करती हूँ। सबसे पहले जब आप सेक्शन 299 के सबसेक्शन वन को पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये वर्डिंग स्टार्ट होती है if if it is proved that proved हो जाता है। क्या प्रूव करना होगा कि accused person has absconded, accused person abscond हो चुका है। कोर्ट को पहले ये प्रूव करना होगा कि हाँ accused person क्या हो चुका है, एब्सकॉन्ड हो चुका है, और वहाँ पे कोई भी ऐसा इमीडिएट, अगर कोई भी कोई भी इमीडिएट नहीं कोई रिसोर्सेज है जिससे accused को क्या किया जा सके, अरेस्ट किया जा सके। तो इस केसेस में क्या होता है, the court competent to try, ये जो कम्पिटेंट टू ट्राई वर्ड है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर कोई ऐसा ऑफेंस है जिसके लिए कोर्ट खुद कम्पिटेंट नहीं है, मतलब मजिस्ट्रेट के पास कोई ऐसा केस आता है जैसे कि मर्डर का केस आ गया, अटेम्प्ट टू मर्डर का केस आ गया, कल्पेबल होमिसाइड, अगर इसका केस आता है तो उसमें तो मजिस्ट्रेट उसके लिए कम्पिटेंट होता नहीं है। तो उस केस में कोर्ट क्या करता है, कमिटल टू किसको करता है, committal to court of session को करता है। इसलिए यहाँ पे इस वर्ड को यूज किया गया है कोर्ट कम्पिटेंट टू ट्राई, और, और वर्ड वहाँ पे फिर यूज भी किया गया, और commit for trial such person for the offence complaint of may. तो इस केसेस में क्या होगा, को तो इस केसेस में क्या होगा, अगर accused के एब्सेंस पे कोर्ट क्या कर सकती है, एग्जामिन कर सकती है उन सारे विटनेसेस को जो प्रोसिक्यूशंस ने प्रोड्यूस किया हो कोर्ट के सामने। उस केसेस में क्या होगा, कोर्ट क्या एग्जामिन करेगी किसे, विटनेसेस को जिसे प्रोसिक्यूशन ने एज अ विटनेस कोर्ट के सामने प्रोड्यूस किया गया और उसे रिकॉर्ड किया जाएगा, और फर्दर उनके रिकॉर्ड किए हुए विटनेस को एज अ एविडेंस माना जाएगा और उसे, उसे अगेंस्ट यूज किया जाएगा। किसके अगेंस्ट यूज किया जाएगा, उस accused person के जो एब्सकॉन्ड हो चुका है। कब किया जाएगा, इंक्वायरी और ट्रायल, जब वो accused person अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो आपको क्लियर हो गया ना कौन कौन से, सबसे पहले कोर्ट को क्या प्रूव करना होगा कि accused क्या हो चुका है, एब्सकॉन्ड हो चुका है। एब्सकॉन्ड की बात हो गई, उसके बाद क्या करेगी कोर्ट, prosecution ने जो भी विटनेसेस प्रोड्यूस किए हैं कोर्ट के सामने उसे रिकॉर्ड कर लिया जाएगा। उसको रिकॉर्ड करने के बाद उस रिकॉर्ड किए हुए विटनेसेस को accused person के अगेंस्ट इंक्वायरी और ट्रायल में यूज़ किया जाएगा अगर accused person अरेस्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको एक बात क्लिक होनी चाहिए माइंड में कि उस पर्सन, accused person तो वहाँ पे था ही नहीं जब accused person को अरेस्ट किया गया, तो उससे पहले ही एविडेंस रिकॉर्ड हो चुके थे। तो इस ग्राउंड में accused को क्रॉस एग्जामिन की तो राइट दी नहीं गई, वो कहाँ से क्रॉस एग्जामिन करेगा। बट यहाँ पे accused ने अपने आप को ही इसके लाइबल बनाया कि उसके अगेंस्ट इन विटनेसेस को रिकॉर्ड किया जाएगा। बट यहाँ पे खुद इसका एक्सेप्शन भी दिया हुआ है कि कब उन विटनेसेस को रिकॉर्ड किया जाएगा, उसका एक्सेप्शन दिया हुआ है कि अगर वो विटनेस क्या हो जाते हैं, अगर उन विटनेस की डेथ हो जाती है या इनकैपेबल हो जाते हैं या अगर अनरीजनेबल डिले है या कुछ ऐसे एक्सपेंसेस हो सकती हैं या इनकन्वीनियंस हो सकती है, तो उस ग्राउंड पे जो accused person के अगेंस्ट जो विटनेसेस रिकॉर्ड की गई थी prosecution के द्वारा, उससे accused person के अगेंस्ट यूज किया जाएगा जब वो अरेस्ट हो जाएँगे। और वो अरेस्ट और उनके अरेस्ट होने से पहले ही इन सारे विटनेसेस को रिकॉर्ड कर लिया गया था जब वो एब्सकॉन्ड हो चुके थे। आगे आपको समझ में यहाँ पे फिर इस फिर इसके आप सबसेक्शन टू में आएँगे। यहाँ पे तो accused person है, पता है कि हाँ वो accused person है, बट उस केस में क्या होगा जब वो accused person है ही नहीं, तो सबसेक्शन टू में ये बात की गई है अगर कोई ऐसा ऑफेंस है जिसकी पनिशमेंट है डेथ और इम्प्रिजमेंट, उस केस में क्या होगा, हाई कोर्ट और सेशन जज magistrate of the first class को ये डायरेक्ट कर सकती है कि आप इंक्वायरी करें और एग्जामिन करें उन सारे विटनेसेस को जो कि विटने जो कि एविडेंस दे सकते हैं उस ऑफेंस की, और बाद में उन सारे एविडेंस को अगेंस्ट किसके अगेंस्ट यूज किए जाएँगे, अगर बाद में उन सारे एविडेंस को किसके अगेंस्ट यूज किया जाएँगे, अगर पता चल जाता है कि कौन accused person है, इसमें अननोन है, अननोन है और किस ग्रा और कब अननोन है, कौन से ऑफेंस में अननोन है, अगर उसकी पनिशमेंट डेथ है और इम्प्रिजमेंट फॉर लाइफ है, उस केस में कौन डायरेक्ट करेगा, हाई कोर्ट और सेशन जज डायरेक्ट करेंगे magistrate of the first class को कि वो होल्ड करें इंक्वायरी को और एग्जामिन करें विटनेसेस को जो कि एविडेंस दे सकते हैं उस ऑफेंस, जो भी ऑफेंस हुआ है, और बाद में उसे सब्सिक्वेंटली जो भी accused person पता चलता है उसके अगेंस्ट वो यूज़ किया जाएगा। इफ़ जो इफ़ वहाँ पे उस वर्ड को यूज़ भी किया गया वहाँ पे कि if the deponent is death, मतलब जो भी विटनेसेस थे अगर वो अगर उनकी डेथ हो गई है या इनकेपेबल है वो एविडेंस को देने में, तो उस ग्राउंड पे उन सारे रिकॉर्डेड विटनेस को अगेंस्ट यूज किया जाएगा जब पता चल जाएगा कि कौन किसने क्राइम किया था, कौन सा क्राइम, डेथ का क्राइम और इम्प्रिजमेंट।
फॉर लाइफ। तो यहाँ पे दो चीज़ आपको क्लियर हो गया। तो सेक्शन 299 और सेक्शन, सेक्शन 299 सब सेक्शन 1 में आपको पता है कि वहाँ पे पता है कि accused person है कौन, और वहाँ पे कोर्ट को प्रूफ भी करना पड़ेगा कि वो accused person abscond हो चुका है। देन सब और सब सेक्शन 2 में क्या है कि अगर वो पनिशमेंट इस, अगर ऑफेंस ऐसी है जिसकी पनिशमेंट डेथ है और इम्प्रिजमेंट फॉर लाइफ है, तो उसमें क्या करेंगे, कोर्ट ऑफ सेशन और सेशन जज डायरेक्ट करेंगे magistrate of the first class को कि वो होल्ड करे इंक्वायरी और trial. ये चीज़ आपको यहाँ से क्लियर हुआ। बट जब आप सेक्शन 299, बट जब आप सेक्शन 299 की सब सेक्शन 1 जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे दिया हुआ है ये word, the court competent to trial और कमिटल फॉर trial. अगर कोई ऐ-, ऐसा ऑफेंस है जिसके लिए तो मजिस्ट्रेट खुद कॉम्पिटेंट है उस ऑफेंस को लेने के लिए, तब तो ठीक है कि आ, आप वो खुद सारे उस ऑफेंस की trial करेंगे और कुछ जो, जो भी होल्ड करेंगे आप इंक्वायरी। बट इन केस अगर वो कोर्ट ऑफ सेशन के द्वारा इंक्वायरी होल्ड की जानी है तो उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, सबसे पहले तो मजिस्ट्रेट को क्या प्रूव करना पड़ेगा, मजिस्ट्रेट को प्रूव करना पड़ेगा कि accused person abscond हो चुका है, और abscond हो चुका है तो उस ग्राउंड में उस, उस टाइम वो सारे विटनेसेस को रिकॉर्ड भी करेंगे, और रिकॉर्ड करने के बाद जो भी, जो भी एविडेंस रिकॉर्ड होंगे, जो भी डिपोजिशंस होंगे, उसको वो फॉरवर्ड किसे करेंगे, कोर्ट ऑफ सेशन को for committal of the offence, क्योंकि वो कोर्ट ऑफ सेशन के द्वारा एक्सक्लूसिवली trial किए जाने वाले ऑफेंस, जैसे मर्डर का केस हो गया। तो जब सेक्शन, जब abscond की trial कर रही होती है ना कोर्ट, तो उसमें एब्सकॉन्डर का एक अलग प्रोसीजर चलता है जहाँ पे सेक्शन 80, 82 और 83 के प्रोविजंस को अप्लाई किए जाते हैं। वहीं पे कोर्ट वहाँ पे उस trial के दौरान ही वो सारे प्रोसीजर को फॉलो करती है, जिस प्रोसीजर में वो सारे एविडेंस रिकॉर्ड करती हैं, विटनेसेस जो भी हैं उन सारे विटनेसेस को जो उन्होंने रिकॉर्ड किया है वो कोर्ट ऑफ सेशन को भेज देती हैं for the committal of the case, और फॉरवर्ड कर दिया उन्होंने सारे विटनेसेस को। और उस समय accused जो कि abscond हो चुका है, अगर वो अपीयर हो जाता है तो कोर्ट इस स्टेज में क्या करती है, जो भी उसने रिकॉर्डेड विटनेसेस जो मजिस्ट्रेट ने भेजे थे जब वो एक abscond हो चुका था, तो उन विटनेसेस को कोर्ट क्या करती है, accused के सामने प्रोड्यूस करती है। तो accused person अगर ऑलरेडी विटनेसेस है प्रेजेंट, अगर विटनेसेस की डेथ नहीं हुई है तब तो accused person उसे क्रॉस एग्जामिन कर सकते हैं, बट इन केस अगर वो विटनेसेस है ही नहीं, उनकी डेथ हो चुकी है, तब कोर्ट उस विटनेसेस को उनके अगेंस्ट यूज कर सकती है, क्योंकि वो सेक्शन 299 में दिया हुआ है। आपको क्लियर हो गया यहाँ पे ये सारे प्रोविजंस। तो आप जब भी, भी सेक्शन 299 को पढ़ें उसके साथ सेक्शन 273 के एक्सेप्शन को मेंशन करें, 33 ऑफ एविडेंस एक्ट के एक्सेप्शन को मेंशन करें, और जब आप इस वर्ड को पढ़ रहे हैं यहाँ पे कोर्ट कॉम्पिटेंट टू ट्रायल और कमिटल फॉर ट्रायल, तो कमिटल फॉर ट्रायल से आपको क्लिक होना चाहिए ये माइंड में उसी टाइम कि कमिटल फॉर ट्रायल के प्रोविजंस का मतलब क्या होता है। कमिटल फॉर ट्रायल का मतलब ही ये होता है कि जिस कोर्ट जब भी, भी कोई ऑफेंस होता है, मजिस्ट्रेट के सामने आया, मजिस्ट्रेट को ये पता चल रहा है कि इस ऑफेंस की कॉग्निजेंस मैं नहीं ले सकता, ये मेरे, मेरे जुरिडिक्शन में नहीं है, तो उस केस में क्या करती है मजिस्ट्रेट, किसको भेजेगी, कोर्ट ऑफ सेशन को भेजती है। कौन, तो उसके सेक्शन है ऑलरेडी सेक्शन 209 में कोर्ट, मजिस्ट्रेट किसको भेजती है, कोर्ट ऑफ सेशन को। और इवन सेक्शन 323 में भी कोर्ट के पास मजिस्ट्रेट को ऐसा लगता है कि भले मैं ये ऑफेंस लेने के लिए कॉम्पिटेंट हूँ, बट एक टाइम के बाद उसे लगता है कि इसे कोर्ट ऑफ सेशन को फॉरवर्ड कर देना चाहिए, वो इस ऑफेंस की कॉग्निजेंस ज़्यादा बेटर वे में ले सकते हैं, तो वो उन्हें फॉरवर्ड कर देती है। सेक्शन 323 में भी ये पावर को इन्वोक कर सकती है। तो आप इन सेक्शंस को भी अच्छे से पढ़िएगा। आपको यहाँ पे मैंने ज़्यादा डिटेल्स में नहीं बताया सेक्शन 209 और 323, बस मैंने यहाँ पे ये वर्ड आया हुआ है committal for the commit for trial, इसलिए मैंने आपको बताया कि इसका मतलब क्या होता है और इसका कहाँ पे यूज़ किया जाएगा। अगर कोई ऑफेंस आती है कोर्ट के पास, मजिस्ट्रेट के पास, और मजिस्ट्रेट को लगता है कि ये तो ऑफेंस मेरे जुरिडिक्शन, ये इसके लिए मैं लाइबल नहीं हूँ, इसका मैं कॉग्निजेंस नहीं ले सकता हूँ, तो उस केस में कोर्ट पहले उस चीज़ की क्या करती है, एविडेंस वगैरह रिकॉर्ड करती है और उसके रिकॉर्ड करने के बाद उसे कोर्ट ऑफ सेशन के पास भेज देती है कमिटल फॉर ट्रायल। तो इसलिए इस यहाँ पे ये दो वर्ड को यूज़ किया है, एक, एक है कोर्ट कॉम्पिटेंट टू ट्रायल और कमिट फॉर ट्रायल। तो आप इन दो वर्ड को अच्छे से पढ़िएगा और आई होप कि आपको कुछ समझ में मैंने कुछ एक्सप्लेन, आई होप।